हलो दोस्तों आज हम जाएंगे तारागड पे तारागड जो की आपको सामने दिख रहा है पाड़ी के उपर जो दिख रहा है वो तारागड है हम रवाना हो चुके हैं हम जा रहे हैं कार के अंदर बेट के तारागड के लिए रास्ते को आप देख सकते हैं कैसा है रास्ता ये पहड़ी के उपर चड़ने वाला जो रास्ता है बहुत ही सकड़ा है दो गाड़ी आ सकती है वो भी दोनों को धीरे होना पड़ता है क्योंकि रास्ता बहुत पतला है आप देख सकते है और हम अभी आदे रास्ते में भी नह पहुंचे है और आप देख सकते हैं यह अजमेर नीचे दिखाई दे रहा है जो अजमेर शहर है वो आप देख सकते हैं यहां से आपको नीचे दिखाई दे रहा है अभी बहुत हुचाई पे जाना है बताना चाओंगा इस किले के बारे में यह तारागड का किला है अजे पा और इस किले के उपर एक फेमस दर्गा बनी हुई है वो है हजरत मीरा साहब रहमुतला अले की दर्गा है और वहाँ पे एक टावर बना हुआ है जो कि हम आदे रस्ते में रोक के बता रहे हैं आपको यह आपको जो सामने दिखाई दे रहा है वो टावर है और वो किला था जो दिवार अभी आपको दिखा रहते हैं यह देख सकते हैं अजमेर शहर पूरा यहां से हमको दिखाई दे रहा है हम अभी आदे रास्ते में पूँचे हैं तो भी आप देख सकते कितना नीचे रह गया अजमेर शेहर यह जो सामने दिखाई दे रही थी वो किले की दिवार थी अब हम वापस रवाना हो गये हैं आपको यहां से भी अजमेर शेहर नीचे दिख रहा है बहुत दूर यह जो किला है साथ सो फिट की हाइट पे है बहुत उचाई पे है गाड़ियों के अंदर जैसा कि हम जा रहे है पहुंचने वाले है यह लंबा रास्ता है दोस्तों लेकिन मैंने स्किप की थे वीडियो और यह दर्गा देख सकते है जो किले से बाहर बनी हुई है यह किला है जो उसके बाहर की दर्गा है जो दूसरी दर्गा है वो किले के अंदर है जो की मेन दर्गा है हजरत मीरा सहाब रहमुत लाले की अभी मैं आपको वो टावर दिखा देता हूँ यह जो सामने आपको दिखाई दे रहा है यह टावर है इसी से तारगड को पेचानते हैं लोग दूर से ही दिखाई पड़ता है यह टावर और किले की दिवार भी दिखाई पड़ती है यह हजरत मीरा साब रहमुदलाले की दरगा है इस दरगा के अंदर भी हम आपको बताए पूरी दरगा ये दरगा का मेंगेट है जो बाहर से यह मेंगेट के अंदर हम आ चुके हैं अभी और अंदर जाना बाकी है अभी मैं आपको दरगा अंदर से भी बताँ गा पहले में यहां की चीजे बता देता हूं आपको ये वो टावर जिसकी में बात कर रहा था जिससे तारागड को पेचाना जाता है दूर से ही दिखाई पड़ता है आप देख सकते हैं कितनी शांदार और बहुत बड़ी दरगा बनाई गई है अभी मैं दरगा के अंदर जाके भी आपको बता देता हूँ आप वीडियो को पूरा देखते रहें वो सामने जो दिखाई पड़ रही है दोस्तो वो सोने कलर का जो गुमबद है चमक रहा है वो वहाँ पे बनी हुई है मैं दरगा अभी यहां से आप देख सकते हैं दरगा से पूरा अजमेर दिखाई पड़ रहा है मुझे यह अजमेर आप देख रहे हैं सामने अजमेर खूब बड़ा है जैसा कि आपको दिख रहा होगा चारो तरफ यह जो अजमेर है उसके जो आस पास की सबसे उंची पहाड़ी है और यह गुमबद आपको दिख रहा है हजरत मीरा सहाब रहमतलाले की दरगा का अभी मैं दरगा के अंदर जाके आपको बता देता हूँ आप वीडियो देखते रहे है यह दरगा के अंदर जा रहे हैं यह आप दरगा देख रहे हैं दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करे शेयर करे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं ऐसी ही वीडियो आगे आपके लिए बनाता रहा हूँ शुक्रिया